जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बात किया था सेल्स एंड मार्केटिंग के कुछ तरीकों के बारे में, तो आज के इस वीडियो और सेकंड एपिसोड में हम बात करेंगे सेल्स एंड मार्केटिंग के कुछ ऐसी स्ट्रेटेजी जो कि एक सेल्समैन को जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उससे पहले अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूँ। तो हेलो गाइस, मैं हूं Manish और कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। तो सबसे पहले जो है हम बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर, और हमारा पहला टॉपिक जो है, क्या आपके व्यवहार से बदल सकता है आपका व्यापार? जी हाँ, अगर आप एक सेल्समैन हैं तो आपके लिए आपका लैंग्वेज, आपका बात करने का तरीका एक सेल्समैन के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके बाद क्यों ज़रूरी होता है एक सेल्समैन को अपने व्यवहार के ऊपर ध्यान देना, और क्या इससे उनके बिजनेस पर कोई फ़र्क पड़ेगा? जी बिल्कुल फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि एक व्यवहार एक व्यक्ति की पहचान होती है और इसी व्यवहार से आप जिस भी फील्ड में आप काम करते हो या फिर देखे भी होंगे आपने, चाहे एक समाज सेवक हो या फिर कोई बिजनेसमैन हो या फिर कोई पॉलिटिक्स हो, और इन तीनों चीज़ों में व्यवहार ही एक सबसे बड़ी चीज़ होती है जो आदमी को पहचान दिलाती है, उनके कामयाबी तक वो आगे बढ़ने का काम करती है। बस उसी तरीके से आपके बिजनेस के अंदर, आपके व्यापार के अंदर बस यही चीज़ें काम करती हैं। जितना अच्छा आपका बोलने का तरीका होगा, बोलने का ढंग होगा, समझाने का तरीका होगा, उसी से आप जो है सेल्स में कामयाबी पा सकते हैं। और एक व्यक्ति जो कि उनके बात करने का तरीका या फिर उनका बोलने का ढंग अगर उनका सही हो तो वो इंसान जो है बातों बातों से ही सेल्स करना सीख जाता है। और जो सामने इंसान है, जो चाहे दुकानदार हो या फिर और कोई चीज़, उनको एक परफेक्ट नेचर की तरह उनको समझ में आना चाहिए कि हाँ यार, ये व्यक्ति जो है काफ़ी इस चीज़ में नॉलेज रखता है और इनसे जो है हम आ, कुछ न कुछ इनसे जो और कुछ न कुछ इनसे जो है हम प्रोडक्ट यूज़ करके देखते हैं। तो उसी तरीके से आपको ये चीज़ ध्यान देनी है। और दूसरी चीज़, उसके बाद आपको एक पर्टिकुलर जगह फिक्स नहीं होती है सेल्स एंड मार्केटिंग करने के लिए। उस जगह पे आपको अलग-अलग दुकानदारों के पास जाना होता है, उसमें प्रोडक्ट को आपको दिखाना होता है, उनसे बात करनी होती है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान ज़रूर देना चाहिए, चाहे आप एक गांव के अंदर सेल्स कर रहे हो या फिर एक सिटी के अंदर। तो इन बातों को आप ज़रूर ध्यान रखें और ये काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगी। आपका व्यवहार जो कि आपके व्यवहार से बदल सकता है आपका व्यापार, तो इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान दें।
उसके बाद हम जो है दूसरे पॉइंट पर बात करेंगे तो वो है आपका प्रोडक्ट। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि स्टार्टिंग में आपको कुछ सैंपल किट्स दुकानदारों को प्रोवाइड करवानी है। अब सैंपल किट की आप सप्लाई कर चुके हैं तो उसके बाद आप फाइनल आपके प्रोडक्ट पर, फाइनल आपके प्रोडक्ट के ऊपर आ जाइए, क्योंकि जो भी आपका प्रोडक्ट है, जैसा आप प्रोडक्ट जो है डेवलपमेंट करके बनाए होंगे। सबसे पहले जो है बात करते हैं पैकिंग के ऊपर कि पैकिंग आपका जो है एक यूनिक होना चाहिए, उसमें जो है यूनिकनेस दिखनी चाहिए और दिखने में वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। और एक चीज़ आप ध्यान देना कि कभी भी स्टार्टिंग जो पैकेजिंग आप तैयार करोगे वो कोई बड़ा पैकेट में नहीं होना चाहिए। जो पर्टिकुलर आप देखे होंगे कि दस रुपये की प्राइस रेंज में जो काफ़ी चलती है, बीस रुपये के प्राइस रेंज में काफ़ी प्रोडक्ट चलती हैं, तो उस टाइप की आपको प्रोडक्ट जो है तैयार करना है, चाहे वो बॉक्स के अंदर हो या फिर वो जीपर पाउच के अंदर हो, दोनों से आप काम कर सकते हो। और एक चीज़ आप उसमें ज़रूर ध्यान दीजिए कि वो यूनिक मतलब सबसे अलग उसमें क्वालिटीज़ होनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। अगर ये नहीं होगी तो आपको वहीं से आपको प्रॉब्लम होने लग जाएंगी। दुकानदार बोलेगा कि इस टाइप का प्रोडक्ट तो आते ही रहता है और जो है आपके प्रोडक्ट में कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है, तो आपके लिए एक ये परेशानी बन सकती है। और जो आपका फ्रेगनेंस होगा उस सेगमेंट में, जिस सेगमेंट में आप अगरबत्तियाँ तैयार किए होंगे, उस सेगमेंट में जो फ्रेगनेंस होगी वो भी यूनिक होना चाहिए, वो भी सबसे अलग होना चाहिए। जो बाकी कंपनीज की होती है उनसे आपकी प्रोडक्ट जो है फ्रेगनेंस हो, प्रोडक्ट फ्रेगनेंस हो, प्रोडक्ट हो, पैकिंग हो, सब अलग ही होना चाहिए। और एक जो दुकानदार होता है वो कभी भी आपका प्रोडक्ट बल्क ऑर्डर नहीं करेगा। अगर आप स्टार्टिंग आपका काम है तो वो सबसे पहले ये कंफ्यूजन उनको होगी कि क्या इसमें फ्रेगनेंस होगा और क्वालिटीज़ किस तरीके की होगी, तो उनके लिए एक कंफ्यूजन बना होगा, क्योंकि उस जगह पे आप जो है नए सेल्समैन होंगे। तो उसी कारण से मैं जो है पिछले आपको बताया कि जो भी आपका प्रोडक्ट होगा वो दस रुपये या बीस रुपये के प्राइस रेंज में होनी चाहिए, ताकि अगर उसमें कोई डिफेक्टनेस आपको लगती है या फिर कोई क्वालिटी की कमी होती है तो उनको आप आसानी से चेंज कर सको। अगर आप कुछ बड़े पैकेट्स में आप तैयार करोगे तो वो काफ़ी आपके लिए दिक्कत हो जाएगी अगर उसमें कुछ तरीके सी कमियां नज़र आती हैं तो। तो इसीलिए आप जो है सबसे पहले छोटे-छोटे पैकेट्स में अपने प्रोडक्ट को बेचना शुरू कीजिए। और दुकानदार जो होता है वो कभी भी बल्क ऑर्डर आपसे नहीं लेगा, क्योंकि उनको एक्सपीरियंस करना होता है कि इसका प्रोडक्ट कैसा होगा, किस तरीके की क्वालिटी होगी, कैसा उसमें फ्रेगनेंस आएगा, तो एक्सपीरियंस वो करना चाहेगा। तो अगर आपके से वो कुछ प्रोडक्ट भी खरीदता है तो आपके लिए वो काफ़ी होगा। अगर उसमें क्वालिटीज़ होंगी तो सेकंड टाइम आपको बिल्कुल सेल्स करने में आसानी होगी और जो है वो आपसे खुद ही ऑर्डर करेगा। तो इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान दें और कभी भी कोई दुकानदार को आप ज़बरदस्ती बिल्कुल भी नहीं करें। अगर वो बोलता है कि हमारे पास अभी जो है स्टॉक में माल है, आप बाद में हम आपसे ख़रीदेंगे, तो बिल्कुल आप सेकंड टाइम में जाइए। सेकंड टाइम में अगर आप उनसे प्रोडक्ट नहीं दे पाते हैं तो थर्ड टाइम में जाइए। थर्ड टाइम में भी आपसे वो ख़रीदता नहीं है तो चौथी बार जो है बिल्कुल आपसे कुछ ना कुछ वो सैंपल के लिए प्रोडक्ट खरीदेगा। अब ऐसा नहीं करना है कि ये दुकानदार तो हमसे प्रोडक्ट जो है लेता ही नहीं है। अगर आप ऐसा सोच के चलोगे तो आप किसी भी दुकानदार को सेल्स नहीं कर पाओगे। इस चीज़ को आप ध्यान देना, क्योंकि ये मेरा छोटा सा एक्सपीरियंस है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। तो इन छोटी छोटी चीज़ों को आपको ज़रूर ध्यान देना है सेल्स के अंदर। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये सेल्स की कुछ स्ट्रेटेजी जो है आपको समझ में आई होगी। और आगे जो है हम बात करेंगे कुछ तीसरे एपिसोड के अंदर। तब तक के लिए धन्यवाद और मिलते हैं अगले नए टॉपिक में।